जैगो माता दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूटुब चैनल के अमरत कर्शी दर्शन पहां दोस्तों देखे हमने प्रिमिक्स बनाया हुआ है और देखते आपको बताते वीडियो में कि किस तरह से इस तरह से प्रिमिक्स बनाया जाता है देखे दोस्तों इस तरह से प्रिमिक्स बनके तैयार हो गया है और आपको वीडियो को आप लाश्ट तक जरूर देखे कि किस तरह से प्रिमिक्स बनता है हम आपको वीडियो में पूरी जानकारी देखे दोस्तों तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को चालू करते और आपको बताते कि प्रिमिक्स कैसे बनाएं देखे दोस्तों आपको प्रिमिक्स बनाने के लिए किनकी आवसक्ता होती मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों आप इसमें मैदर लकडी का पाउडर भी यूज़ कर सकते मेथि लाना का पाउडर यूज़ कर सकते दोस्तों इमली बीच का पाउडर यूज़ कर सकते पेडों में जो गोन लगी रहती दोस्तों आप उसका उप्योग कर सकते गावार गम का उप्योग कर सकते यह त का उप्योग करते अब दीपक और मुर्थी दोनों बना सकते दोस्तो तो विडियो को चालो करते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह से यह बनाएं देखे दोस्तों हम जिस सामान का उप्योग इस में वस्तू का उप्योग कर रहा है यह मार्केट में अलग-अलग रेटों से आती है और अलग-अलग Quality की भी आती दोस्तो इसमें अच्छ अच्छी Quality भी है और बेकार ऊजिम्हार कई देखा जा रहा है कि जो मार्गेट में यह सब सामागरी इमलिभिच पाउडर गवार गम और मिलावट खुब मात्रम में आरी दोस्तो इस लिए आप जो हम रेज्यों बदारों वह उपर- नीचे हो सकता है आपकी क्वालिटी के उपर कर सकता है तो देखिए हमने मुलतानी मित्टी ले लिया है मुलतानी मिट्टी आपको 400-600 ग्राम के बीच में लेना है दोस्तो देखिए और यह आपको कोई भी दुकान में मिल जाएगी दोस्तो यह लगभक 10 रुपए का 400 ग्राम का पेकेड है तो आप इसको ले सकते हैं आप पाउडर ले लिजिए 400-600 ग्राम तक इसमें दोस्तो हमने 30-60 ग्राम तक मेथी पाउडर एट किया हुआ है इसमें 60 ग्राम तक चूना लिया हुआ है और इसमें 200-300 ग्राम तक इमली बीच का पाउडर मिलाया हुआ है दोस्तो इन सभी सामगरी को मिला कर इसको आप पैस में मिला देना है दोस्तो इस तरह से आप अपना रेशियो गलग quality आती आपके पास कुनसी quality का गवार गम है कुनसी quality का एमली बिच पाउडर हो हमें नहीं पता दोस्तों इसलिए हमने एक ratio set करके आपको नहीं बताए आपको एक लगभग में बता दिया है जिससे कि आप मिला कर आसानी से यह प्रीमिक्स बना सकते दोस्तों तो दोस्तो आपको लगभग तो समझ ही आ गया होगा कि आप यह सब चीज मिला कर आप इसमें एक ratio set कर सकते और इसमें धाई kg गोबर पाउडर मिला कर आप अपना प्रीमिक्स बना सकते क्योंकि दोस्तों इसमें आपकी quality पर करता है कि किस तरह प्रीमिक्स बना तो देखे दोस्तों हमने गोबर पाउडर ले लिया है यह हमने धाई kg गोबर पाउडर ले लिया है और आपको वीडियो में जो हमने आपको पहले बताया है कि किस तरह से आपको कितना सामान कितना कितना मिलाना है आप उसका एक ratio बना के कर दीजिए दोस्तों आपको हम इसका बॉइडिंग भी बताते हैं कि किस तरह यह बॉइडिंग होगा और दोस्तों आप अपने इसमें देखिए आप छोटे दीपक और मूर्ती बनाएंगे तो बिल्कुर इससे आसानी से बन जाएगा दोस्तों अगर आप बड़ी मूर्ती अधिर्यख बनांकर आप अपने गईशना में ट्रेनिंग दे सकते हैं तो किसी。」 आप है अउनलों से बनाने में अगर आपको श्रक fetch दिये न कि पूल सकते हैं दोस्तों अगर अपने आपत्यती ज्सें बनाने, रहेनन में दोस्तों दोस्तों मिलती है दोस्तों तो उसके कारण क्रेक आने का संभाव ना रहती है और सुखने के बाद आड़ा तेड़ा होने की एक समस्या देखी गई है इसलिए गवार गम तो आप मिलाईए आप इसमें मुलतानी मिट्टी भी मिला सकते आप गोंद का बीच का गोंद भी गोंद का पानी भी मिल सकते दोस्तों और इमली बीच पावडर भी मिला सकते है और मैदा लकडी का भी बहुत लोग इस्तमाल करते दोस्तों मैदा लकडी भी इसको आप मिला सके तैयार कर सकते तो देखिए अब हम इस तरह से आपको इसको गूत के बताएगे देखिए दोस्तों हम लोग इसका प प्रेमिक्स बनाने के कोशिस कर रहे हैं दोस्तों हम बहुत जल्द उसमें सफल हो जाएगे उसमें आप एक फिट का भी मुर्ति बनायें तो बिढ़ाएगे तो उसमे फटेगा नि दोस्तु तो नुग करते कजा दोस Almost अगर आप हमारा चेनल पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चेनल को सब्सक्राइब कर दीजे, बेल आइकन को प्रेस कर दीजे, जिससे की नई वीडियो की नोटिपिकेशन आपको जल से जल मिल पाए दोस्तों, आपको हमने वीडियो में जो रेश्यो बताए होगे दोस्तों उसमें आपको ऐसा लग रहा होगा कि भिया बस ऐसी ही बात करें, दीखे दोस्तों रेश्यो इसलिए हमने एकजेट नहीं बताए क्योंकि मार्केट में जो गवार गम, इमली बिच पाउडर जो मिल रहा है न दोस्तों यह अलग-अलग क्वालिटी का है, तो दोस्तों इसक आपका प्रिमिक्स बनके तयार हो जाएगा दोस्तों इस तरह से आप गूठ सकते हैं उसको और यह प्रिमिक्स बनके तयार हो जाएगा, तो अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सस्क्राइब जरूर करें दोस्तों देखें यह प्रिमिक्स बनके तयार हो गया है, अब आप इससे मूर्ती भी बना सकते, दीपक भी बना सकते दोस्तों जैगो माता दोस्तों